हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल COOK WITHANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब पराठे की रेसिपी लेके आई हूं, जो कि स्टफ्ड पराठा है और ये कहीं से भी बाहर नहीं निकलेगा बिना फटे। दो तरीके मैं आपको बताऊंगी जिससे आप इसको बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ मैंने दो मूली ले लिया है और इसको मैं जो पिलर होता है उससे अच्छे से ऊपर का छिलका हटा दूँगी इसका, ताकि हमें अच्छा सा वाइट कलर का मिल जाए। तो ये देखिए, इसको मैंने यहाँ पे धो लिया है और अब आज मैं इसको ग्रेटर में ग्रेट नहीं करूँगी, यहाँ पे मैं इसको चॉपर में चॉप करूँगी, जिससे कि क्या होगा, हमारे हाथ भी नहीं कटते हैं। ग्रेटर में हमेशा हाथ में लग जाता है और इसमें बहुत ही आसानी से हमारा काम हो जाता है। तो आज मैं इसको बिना ग्रेट किए हुए बनाऊँगी और आपको दिखाऊँगी कि कैसे हम बिना ग्रेट के भी इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने चॉपर में कट करके डाल दिया है और अभी देखिए दो बार में ही ये एकदम रेडी हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए कितना अच्छा ये तैयार हो चुका है, बिल्कुल एकदम जो है पतला पतला ये कट के रेडी हुआ है। तो यहाँ पे एक बोल में इसको मैं ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। इसी तरह हमारा जितना भी मूली है उसको हम चॉप कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने सारे मूली चॉप कर लिए हैं और इसमें नमक डाल के इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे, ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। तब तक यहाँ पे मैंने ले लिया है एक प्याज, दो मिर्ची और एक इंच अदरक का टुकड़ा। तो इसको भी हम चॉप करेंगे। तो इसको भी मैं छील लेती हूँ पहले और छील के इसको वॉश कर लेंगे प्याज को अच्छी तरह से। तो यहाँ पे मैंने प्याज को वॉश कर लिया है, अदरक को भी छील लिया है। अभी फिर मैंने ले लिया है चॉपर और इसमें हम प्याज को कट करके डाल देंगे और जो है इसको भी बहुत ही आसानी से इसमें चॉप हो जाता है प्याज भी। तो प्याज, अदरक और मिर्ची सब कुछ मैं इसी में कट करके डाल दूँगी। तो यहाँ पे मैंने प्याज डाल दिया है, अभी मैं अदरक भी इसमें कट करके डाल देती हूँ। आप छोटा-छोटा ही डालिए ताकि वो बहुत आसानी से हो जाता है। और मिर्ची भी इसी में मैंने डाल दिया है और अब इसको भी हम इसी तरह चॉप कर लेंगे। इससे क्या होता है तो बहुत ही आसान हो जाता है और एकदम सब कुछ जो है परफेक्टली एक तरह से चॉप होता है, कोई भी बड़ा छोटा ऐसा नहीं होता है। तब तक हम आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है आटा और इसमें मैंने नमक डाल दिया है और इसी के साथ इसमें मैं डाल देती हूँ घी, अजवाइन और कलौंजी। इससे पराठे का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और अब एक सॉफ्ट सा डो लगा के हम आटे का तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा आटा हो चुका है तैयार। तो चलिए अब हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो हमारा जो मूली है जिसमें हमने नमक मिला के रखा था उसने बहुत सारा पानी छोड़ दिया है, ये देखिए। तो आप चाहे तो इसको कॉटन के कपड़े से भी निकाल सकते हैं, मैं हाथ से ही यहाँ पे दबा के जो एक्स्ट्रा पानी है जितना आप निकाल सके उस तरह से सारे मूली का मैंने निकाल लिया है। और ये देखिए ये इसका पानी बच गया है। तो चलिए अब हमारा जो मूली है उसको एक बोल में मैं ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। इसी में जो हमने प्याज, अदरक, मिर्ची कट करके रखा था चॉप करके वो भी डाल दिया है। अब इसमें डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और अमचूर का पाउडर। और नमक हम नहीं डालेंगे क्योंकि नमक हमने पहले डाला था। इसमें मैंने डाल दिया है अजवाइन और इसके साथ मैं डाल रही हूँ यहाँ पे कलौंजी। अजवाइन और कलौंजी आप ज़रूर डालिए मूली के पराठे में, बहुत अच्छा इससे टेस्ट आता है। यहाँ मैंने डाल दिया है बहुत सारे धनिया के पत्ती और हल्दी और इस सबको हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो यहाँ पे सबको मैं कर रही हूँ मिक्स और ये देखिए हमारा मसाला हो चुका है रेडी। तो अब हम हमारा आटा जो है उसको भी चेक कर लेते हैं। तो एक बार इसको अच्छी तरह से हम मसल लेंगे और इसका जितना बड़ा आपको पराठा बनाना है उस हिसाब से आप छोटा या बड़ा लोई तोड़ सकते हैं। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे लोई ले लिया है और एक लोई लेंगे हम और उसके ऊपर सूखा आटा डाल के इस तरह से हमें इसको गोल बेल लेना है। तो ये देखिए ज़्यादा पतला बिल्कुल भी ना करें, साइड से पतला करें बट बीच में जो है थोड़ा मोटा रहने दें। अब यहाँ पे मैं रख रही हूँ बीच में स्टफिंग, तो वन एंड हाफ टी स्पून में यहाँ पे जो है स्टफिंग रख रही हूँ। और इसको देखिए इस तरह से हमें फोल्ड करना है, जैसे एक लिफाफा होता है उसी तरह से पैकेट के जैसे हमें इसको फोल्ड करते हुए दबाते हुए बंद कर देना। यहाँ पानी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि आटा हमने सॉफ्ट गूंधा था। तो इस तरह से ये देखिए इसके ऊपर से भी डाल के और इसको हम पैक कर देंगे अच्छी तरह से, जिससे कि ये कहीं से भी निकले ना और एकदम हल्के हाथों से हमें बेल लेना है। तो ये देखिए इसी तरह से आपको अच्छे से यहाँ पे मैंने इसको स्क्वायर शेप में बेल लिया है और ये देखिए ये कहीं से भी फटा नहीं है, बहुत ही अच्छे से ये रेडी हो चुका है। इसी तरह मैं आपको गोल वाला भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए बस इसको थोड़ा सा बेला मैंने और इसमें भी मैं स्टफिंग रख दूँगी वन एंड हाफ टी स्पून और इस तरह से इसको हम बंद कर देंगे चारों तरफ से अच्छे तरह से इसको सिक्योर करते हुए। और इसको आप कर लीजिए राउंड शेप में और इसको जो ऊपर से हल्का सा आटा छिड़क के और एकदम राउंड शेप में हमें इसको बेल लेना है, जैसा कि हम पहले बनाते थे ट्रेडिशनल जैसा गोल पराठा बनता है। तो ये देखिए ये भी कहीं से नहीं फटा है, परफेक्ट बना है। तो चलिए अब हम मैंने यहाँ पे चढ़ा दिया है तवा और तवा जैसे ही गर्म हो गया है तो मैंने इस पे पराठा डाल दिया है। इसको हम पलट लेंगे और ये देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है। इसी तरह हमें दोनों साइड से इसको अच्छे से पका लेना है ब्राउन होने तक। और अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ घी। घी से पराठे का स्वाद जो है वो बहुत ही अच्छा आता है।
और बहुत ही ठंडी में ये फ़ायदा भी करता है घी। तो आप घी में ही बनाएं, अगर आपके पास घी ना अवेलेबल हो तो ही आप रिफाइंड का यूज़ करें। तो ये देखिए कितना अच्छा हमारा जो पराठा है वो फूल के रेडी हो गया है और दोनों तरफ से कलर देखिए कितना अच्छा आया है। अब इसी तरह हम जो गोल वाला पराठा है हमारा उसको भी सेक लेंगे दोनों तरफ से। ये देखिए इसको भी पलट के इसी तरह से घी डाल के और अच्छी तरह से हमें इसको भी पका लेना है। और ये देखिए ये भी कितना फूला फूला रेडी हो चुका है। तो इसी तरह सारे पराठे हमें तैयार कर लेना है, जितना भी आपको बनाना हो उस तरह से। तो ये देखिए हमारा पराठा हो चुका है रेडी। तो यहाँ पे मैंने इसको प्लेट कर लिया है। तो मैं यहाँ इसको दही और केचप के साथ सर्व कर रही हूँ। आप अचार, चटनी जो भी आपको पसंद हो उसके साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। ये किसी भी चीज़ के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए अब मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ कि ये अंदर तक पूरा भरा हुआ है। ये देखिए ये जो राउंड शेप में था मैं अभी उसको कट की हूँ और देखिए अंदर तक भरा हुआ है। ये स्क्वायर वाला भी पूरा भरा हुआ है, कहीं से भी ये खाली नहीं है। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। एक बार आप भी इसको ज़रूर से ट्राई करें। मेरी रेसिपी और मेरी मेहनत थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो मेरी रेसिपी को अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ शेयर करें, लाइक करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं किसी नए रेसिपी के साथ किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता।